Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो, आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी कि आप अपनी वीडियोस के लिए एचडी क्वालिटी की अच्छी और अट्रैक्टिव थंबनेल कैसे क्रिएट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे हमारी वीडियोस के कंटेंट का अच्छा होना ज़रूरी होता है, उसी तरीके से हमारी वीडियोस की थंबनेल का अट्रैक्टिव एंड अच्छा होना ज़रूरी होता है। उससे हमारी वीडियोज़ का सीटीआर रेट एंड साथ साथ हमारे चैनल का सीटीआर रेट भी अच्छा रहता है, हाई रहता है। सो फ्रेंड्स, सीटीआर रेट को आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि मान लीजिए यूट्यूब ने आपकी वीडियो को 100 पीपल्स तक सजेस्ट किया एंड उसमें से 10 लोगों ने आपकी वीडियो पर क्लिक किया, तो हमारी वीडियो का सीटीआर रेट हो जाएगा 10%। तो अगर हमारी वीडियो की थंबनेल अच्छी होगी, अट्रैक्टिव होगी, तो ज़्यादा लोग हमारी वीडियोस पर क्लिक करेंगे, उससे हमारी वीडियो का सीटीआर रेट भी अच्छा होगा, उससे हमारी वीडियोस में व्यूज़ ज़्यादा आएंगे एंड साथ साथ हमारा चैनल भी जल्दी ग्रो करेगा। इसीलिए हमारी वीडियोज़ की थंबनेल अट्रैक्टिव होनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, मैं पिक्सल लैब ऐप का यूज़ करूँगी थंबनेल क्रिएट करने के लिए। आपको पिक्सल लैब प्ले स्टोर में आराम से मिल जाएगा, आप उसे वहां से डाउनलोड कर लें। सो फ्रेंड्स, मैं पूरा प्रोसेस आपको Mobile Phone की स्क्रीन पर बताऊंगी। सो यहाँ चलते हैं Mobile Phone की स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करें, साथ में वो बेल बटन भी प्रेस करें जिससे कि आपको आगे आने वाले इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। सो या without wasting time let's get started. So friends, आपको पिक्सल लैब ऐप ओपन करना है। इसका इंटरफेस कुछ ऐसा दिखता है। अब आपको यहाँ से थ्री डॉट्स पर क्लिक करके YouTube thumbnail का साइज़ सेलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ पर इमेज साइज़ का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे एंड then यहाँ से आपको YouTube thumbnail का साइज़ पिक कर लेना है। हम इसे ओके कर देंगे। अब आपको यहाँ पर डिफरेंट टाइप के बैकग्राउंड्स मिल जाएंगे, अगर आप यूज़ करना चाहें तो आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ बैकग्राउंड का कलर यहाँ से चेंज कर दूँगी। सो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड हम यहाँ से कलर के ऑप्शन पर क्लिक करके कलर सेलेक्ट कर लेंगे। आपको यहाँ पर डिफरेंट कलर्स मिल जाएंगे, आप जो भी यूज़ करना चाहें यूज़ कर सकते हैं। ग्रेडियंट ऑप्शन में भी आपको डिफरेंट टाइप के ऑप्शंस मिल जाएंगे, अगर आप उसे यूज़ करना चाहें तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। सो मैं यहाँ से ब्लैक कलर पिक कर रही हूँ। अब हम इसे ओके कर देंगे। सो फ्रेंड्स, अब हम बैकग्राउंड को थोड़ा सा शेप दे देते हैं। सो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड आपको यहाँ पर शेप्स के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप के शेप्स मिल जाएंगे। आप जो भी शेप सेलेक्ट करना चाहें आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। सो मैं इस शेप को यूज़ कर रही हूँ। मैं अपनी ज़्यादातर वीडियोज़ में इसी शेप को यूज़ करती हूँ। मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ करूँगी इसके साइज़ को एंड हम इसके साइज़ को इंक्रीज़ करके इसको थोड़ा सा यहाँ से रोटेट कर लेंगे एंड then हम इसे कुछ इस तरीके से एडजस्ट करेंगे कि हमारी थंबनेल टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाए।
सो हम इसको यहाँ से एडजस्ट कर लेंगे। अब हमारी थंबनेल टू पार्ट्स में डिवाइड हो गई है। अब हम इस पार्ट को भी एक कलर दे देंगे। सो आपको यहाँ पर कलर का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से कोई भी कलर पिक कर सकते हैं। सो मैं एक ग्रेडियंट कलर यहाँ से पिक करूँगी, ये वाला कलर, एंड then हम इसे ओके कर देंगे। अब हम इसे थोड़ा सा स्ट्रोक भी दे देते हैं। आपको यहाँ पर स्ट्रोक का ऑप्शन भी मिल जाएगा एंड हम इसको इनेबल कर देंगे। एंड आपको जो भी स्ट्रोक ऐड करनी है, जिस भी कलर की स्ट्रोक ऐड करनी है, आप उसे ऐड कर सकते हैं यहाँ से। सो मैं पिंक कलर का स्ट्रोक ऐड कर रही हूँ। आप स्ट्रोक की वाइट को इंक्रीज़ भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सो मैं इसको कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ करके एंड then हम इसको ओके कर देंगे। अब हमारी थंबनेल का बैकग्राउंड रेडी हो गया है। अब हम इसमें एक पिक्चर अपनी इंपोर्ट कर लेंगे। सो आपको यहाँ पर इंपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपको जो भी फ़ोटो अपनी सेलेक्ट करनी है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। सो मैं ये वाली फ़ोटो यहाँ से पिक कर रही हूँ एंड हम इसे ओके कर देंगे। आप अपनी इमेज की साइज़ को यहाँ से इंक्रीज़ डिक्रीज़ भी कर सकते हैं। सो मैं इसको थोड़ा सा डिक्रीज़ करके इसके साइज़ को कुछ इस तरीके से यहाँ से एडजस्ट कर लूँगी। अब मैं अपनी फ़ोटो में भी एक स्ट्रोक ऐड कर दूँगी जिससे कि ये थोड़ी सी और विजिबल हो और अच्छी लगे। सो आपको यहाँ पर स्ट्रोक का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इसे इनेबल करके जिस भी कलर का स्ट्रोक ऐड करना चाहते हैं आप उसे ऐड कर सकते हैं। सो मैं वाइट कलर का स्ट्रोक यहाँ से ऐड कर रही हूँ एंड हम इसके साइज़ को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेंगे एंड इसे यहाँ से डन कर देंगे। अब हम अपनी थंबनेल में टेक्स्ट ऐड कर लेंगे। सो आपको यहाँ पर ए के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड then आपको यहाँ पर प्लस के साइन पर क्लिक करना है। आप यहाँ से एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करके कोई भी टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। सो मैं ऐड कर लूँगी यहाँ से टेक्स्ट को, how to make, and हम इसे डन कर देंगे। सो ये हमारा टेक्स्ट ऐड हो गया है। अब आप चाहें तो इसमें और भी टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। सो मैं और भी टेक्स्ट ऐड कर लूँगी। अब हम टेक्स्ट के साइज़ को इंक्रीज़ कर लेंगे जिससे कि ये थोड़ा और विजिबल हो और अट्रैक्टिव लगे। सो हम यहाँ से साइज़ के ऑप्शन पर क्लिक करके इसके साइज़ को इंक्रीज़ कर लेंगे। सो ये हमने इंक्रीज़ कर लिया। इसी तरीके से आप और भी टेक्स्ट के साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। सो जितना भी आप चाहें उतना इंक्रीज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सो मैं सारे टेक्स्ट के साइज़ को इंक्रीज़ कर लूँगी यहाँ से एंड हम इसे एडजस्ट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। अब हम टेक्स्ट के फॉन्ट को चेंज कर लेते हैं जिससे कि ये थोड़ा अट्रैक्टिव लगे। सो आपको यहाँ पर ए बी फॉन्ट ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको नंबर ऑफ फॉन्ट्स मिल जाएंगे। आप जो भी फॉन्ट यूज़ करना चाहते हैं आप उसे यूज़ कर सकते हैं। सो मैं ये वाला फॉन्ट यूज़ कर रही हूँ एंड हम इसे ओके कर देंगे।
इसी तरीके से मैं अपने सारे टेक्स्ट के फ़ॉन्ट्स को चेंज कर लूँगी यहाँ से। सो, मैं इसे भी चेंज कर लूँगी। इस थंबनेल के फ़ॉन्ट को भी चेंज कर लेते हैं जिससे कि ये थोड़ा अच्छा लगे, अट्रैक्टिव लगे। सो, इसे ओके कर देंगे। अभी ये थोड़ा ज़्यादा सिंपल सा लग रहा है, इसीलिए हम थोड़ा सा इसको अट्रैक्टिव बना लेंगे। सो, हम अपने टेक्स्ट में यहाँ से स्ट्रोक वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें स्ट्रोक भी ऐड कर सकते हैं यहाँ से। आपको यहाँ पर स्ट्रोक, शेडो, इनर शेडो ये सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। सो, मैं यहाँ से टेक्स्ट में स्ट्रोक ऐड कर लूँगी। हम इसे इनेबल कर देंगे। आप जिस भी कलर का स्ट्रोक ऐड करना चाहते हैं उसे ऐड कर सकते हैं यहाँ से। सो, मैं यहाँ पर डार्क पिंक कलर के स्ट्रोक को ऐड कर रही हूँ एंड हम इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेंगे इसकी वाइट को एंड इसे डन कर देंगे। So friends, as you can see यहाँ पर आपको और भी ऑप्शंस मिल जाते हैं। यहाँ पर आप टेक्स्ट में बैकग्राउंड यूज़ कर सकते हैं, टेक्स्ट को थ्री डी इफेक्ट दे सकते हैं, रिफ्लेक्शन एंड शेडोज़ वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। सो मैं आपको यहाँ पर थ्री डी इफेक्ट यूज़ करके दिखा देती हूँ। हम इसे इनेबल करेंगे। आप देख सकते हैं हमारे टेक्स्ट में थ्री डी इफेक्ट आ गया है, लेकिन मैं इसे यूज़ नहीं कर रही हूँ। सो मैं इसे यहाँ से डिसेबल कर दूँगी। सो मैं अपने टेक्स्ट में बैकग्राउंड यूज़ करके आपको दिखा देती हूँ। इसे इनेबल करेंगे। आपको जिस भी कलर का बैकग्राउंड यूज़ करना है आप यूज़ कर सकते हैं। सो मैं ये डार्क पिंक कलर का यूज़ कर रही हूँ। अब हम इसे लेफ़्ट से एंड राइट से थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे। सो आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी चाहें उतना इंक्रीज़ कर सकते हैं। एंड आपको यहाँ पर रेडियस का ऑप्शन मिल जाएगा। सो हम इसके रेडियस को इंक्रीज़ करेंगे यहाँ से। सो ये हमारा कुछ कर्व शेप में हो जाएगा, एज you can see. ये काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। एंड हम इसे यहाँ से डन कर देंगे। अब हम थंबनेल वाले टेक्स्ट में भी थोड़े चेंजेस करके इसको भी थोड़ा अट्रैक्टिव बना लेते हैं। सो मैं इसमें बैकग्राउंड यूज़ करूँगी यहाँ से। आप जिस भी कलर का बैकग्राउंड यूज़ करना चाहें आप उसे यूज़ कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पर येलो कलर का बैकग्राउंड यूज़ करूँगी क्योंकि येलो कलर काफ़ी पॉपअप होके दिखता है। सो मैं इसे यूज़ कर लूँगी यहाँ से। एंड हम इसे यहाँ से लेफ़्ट से एंड राइट से जितना भी आप चाहें इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं इसके एरिया को। आप अपने अकॉर्डिंग इंक्रीज़ डिक्रीज़ जितना भी चाहे कर सकते हैं। एंड then हम इसके रेडियस को यहाँ से इंक्रीज़ करेंगे। सो ये कुछ कर्व शेप में हो जाता है एंड वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है देखने में। एंड then हम इसे ओके कर देंगे। अभी ये हमारा थंबनेल वाला टेक्स्ट थोड़ा सा कम विजिबल हो रहा है, इसलिए हम इसके कलर को चेंज कर लेंगे जिससे कि ये थोड़ा सा और अच्छा लगे। सो, मैं इसके कलर को यहाँ से ब्लैक ले रही हूँ। अभी ये थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है।
एज you can see. अब हम इन टेक्स्ट को थोड़ा सा सेट कर लेते हैं जिससे कि ये थोड़ा सा और अच्छी लगे। सो, मैंने इसे कुछ इस तरीके से सेट कर दिया है। अब आप चाहें तो इसमें और भी टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, टेक्स्ट वगैरह के फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, बैकग्राउंड के कलर को चेंज कर सकते हैं। सो, आप अपने अकॉर्डिंग जो भी चेंजेस करना चाहें वो आप कर सकते हैं। सो, अब हम इसको एक्सपोर्ट कर देंगे। सो, आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स के ऑप्शन को क्लिक करना है एंड then आपको यहाँ पर एक्सपोर्ट इमेज का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है एंड हम यहाँ से अल्ट्रा क्वालिटी सेलेक्ट कर लेंगे। सो, आपको यहाँ पर कस्टम वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है एंड then आपको यहाँ पर अल्ट्रा के ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, इसे ओके कर देंगे एंड then हम इसे सेव टू गैलरी कर देंगे। सो, हमारी थंबनेल गैलरी में सेव हो जाएगी। यहाँ पर एक ऐड आ जाता है, हम इसे क्रॉस कर देंगे। सो, हमारी थंबनेल गैलरी में सेव हो गई है। अब हम इसे ओपन करके देख लेते हैं एक बार। So as you can see ये हमारी थंबनेल क्रिएट हो गई है।
So yeah that was it for today's video. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और यूज़फुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है और यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल बटन भी प्रेस करें जिससे आपको आगे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. Bye.